हेलो एवरीवन गाइस, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel new Indian era पर। तो गाइस ये है हमारा One_shot video chemistry का चैप्टर नंबर 2 solutions का। गाइस इसके पहले वाली वीडियोस को आप लोगों ने बहुत ही सारा बहुत सारा प्यार एंड सपोर्ट किया। बस गाइस थोड़ा सा शेयर कर दो जिससे कि सभी लोगों तक पहुंच जाए। थोड़ा सा दो दिन का लेट होगा बिकॉज नोट्स बहुत ही भारी वाली मैं क्रिएट कर रहा हूँ, तो थोड़ा सा टाइम तो ऑब्वियसली लगता है, अच्छे काम के लिए थोड़ा टाइम ज़्यादा लगता ही लगता है। तो इसलिए गाइज मैं यहाँ पे अभी One_shot वीडियोस की ये नोट्स भी आपको प्रोवाइड कर दूंगा टेलीग्राम में। और ये सिर्फ नोट्स पढ़ने से काम नहीं चलेगा, ये कंप्लीट वीडियो को एक बार देख लोगे ना और नोट्स पढ़ लोगे ना, बस उतना ही काफ़ी है, ठीक है। और फिर बाकी अगर आप चाहो तो क्वेश्चन बैंक से प्रैक्टिस कर सकते हो, इट्स योर चॉइस, ठीक है। तो बाकी आपके ऊपर है, बट ये नोट्स और दूसरी इंपॉर्टेंट बात, ये पूरा एक बार वीडियो देख लोगे बस और काम हो जाएगा आपका, ठीक है। बस गाइज एक रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को सभी को शेयर कर दो, कमेंट बॉक्स में बताना बिल्कुल मत भूलना कि तुम्हें और क्या इंप्रूवमेंट चाहिए और या फिर और तुमको क्या न्यू चीज़ें चाहिए, ये प्लीज़ एंड प्लीज़ यार कमेंट बॉक्स में बता देना और लाइक कर देना अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो, ठीक है। तो One_shot वीडियो है ये chemistry चैप्टर नंबर 2 solutions का, complete chapter in a single video. और गाइज अगर आप सब चाहो तो मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो भी कर सकते हो, थोड़ा सा कहना पड़ता है, कर नहीं रहे हो यार तुम लोग, ठीक है, तो कर दो यार, ठीक है। चलो सो गाइज ये सारी नोट्स है solutions की, एकदम बहुत ही अच्छे से मैंने यहाँ पे हैंड रिटन क्रिएट की है। देखो यहाँ पे अच्छे से एकदम बहुत ही अच्छा आपको लगेगा देख के, सारी चीज़ें हैं, ठीक है। तो यहाँ से स्टार्ट करते हैं सॉल्यूशन चैप्टर से। तो पहला भाई एग्जैक्टली वही जान लेते हैं, भाई ये तो पूरा मिट गया, ठीक है। पहले यही जान लेते हैं कि सॉल्यूशन एग्जैक्टली क्या होता है, हमारा सॉल्यूशन एग्जैक्टली क्या है, हम सबसे पहले ये जान लेते हैं। तो सॉल्यूशन आपको पता है कि ये रिड्यूस हुआ है सॉल्यूशन का डेफिनेशन, बट स्टिल हमें जानना पड़ेगा। तो एग्जैक्टली व्हाट इज सॉल्यूशन, तो solution is the homogeneous mixture of a two और more pure substances is nothing but solution. Solution क्या होता है? सॉल्यूट और सॉल्वेंट को मिलाने के बाद बनता है। Solute basically solid in state होता है, सॉल्वेंट ज़्यादातर लिक्विड इन स्टेट होता है, इसको आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं, टाइप्स ऑफ सॉल्यूशन कैसा होता है। देखो मैं आपका टाइम बिल्कुल कंज्यूम नहीं करना चाहता, क्योंकि हमें पूरा चैप्टर जो कि पूरे 6 से 7 घंटे में खत्म होता है उसे 1 घंटे में आपको खत्म करना है, इसलिए मैं शॉर्ट नोट्स एकदम बहुत धांसू तरीके से नोट्स बनाया है और उसको जल्दी जल्दी मैं कवर करने की कोशिश करूंगा। तो आप भी रैपिड रिविजन के लिए रेडी रहा करो, क्योंकि अब आप समझ सकते हो कि 6 घंटे की वीडियो 1 घंटे में काम करवाओगे तो फिर थोड़ा सा तो स्पीड रहेगी, ठीक है, इतना आपको ध्यान रखना है। तो टाइप्स ऑफ सॉल्यूशन की तरफ चलते हैं। Properties of solution depends upon the nature of the state, ठीक है, इस बात का आपको ध्यान देना है कि सॉल्यूशन का कोई भी टाइप अगर आप देखते हो तो उसका जो प्रॉपर्टीज है किसी भी सॉल्यूशन की, वो सॉल्यूट या सॉल्वेंट के नेचर के ऊपर डिपेंड करती है, ठीक है। अब आप कहोगे कि सॉल्यूट या सॉल्वेंट का नेचर कैसा होता है, तो या तो वो सॉलिड होगा, या तो वो लिक्विड होगा, या तो गैस होगा। आपको क्या लगता है कि सॉल्यूशन सिर्फ वो जो शरबत होती है सिर्फ वही होता है क्या? ऐसा नहीं है। सॉल्यूशन तो गैस का भी बन सकता है, सॉल्यूशन लिक्विड का भी बन सकता है, सॉल्यूशन सॉलिड का भी बन सकता है, सॉल्यूशन सॉलिड और लिक्विड को मिला के बन सकता है, सॉल्यूशन सॉलिड और गैस को मिला के बन सकता है। तो इस बात को आपको यहाँ पे ध्यान देना है।
फॉर एग्जाम्पल जैसे कि देखो सॉलिड और लिक्विड को मिला के सी वाटर, बेंजोइक एसिड ये सब बनता है। फिर सॉलिड और सॉलिड को मिला के मेटल के एलॉय बनते हैं। फिर सॉलिड और गैस को मिला के आयोडीन इन एयर जो होती है वो बनती है। फिर ऐसे लिक्विड और लिक्विड को मिला के गैसोलीन बनता है। फिर लिक्विड और सॉलिड को मिला के एमलगम मर्क्यूरी बनती है। फिर लिक्विड और गैस को मिला के क्लोरोफॉर्म बनता है। समझा है? तो ये सब सॉल्यूशन, गैस और लिक्विड, गैस और सॉलिड, गैस और गैस, सब मिला के ऐसे सॉल्यूशन बनते हैं। तो इस टेबल को एक बार पढ़ लेना, ठीक है। टाइप्स ऑफ सॉल्यूशन दिखाता है ये। ओके, चलिए अभी हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे जरा ध्यान दो, आगे बढ़ते हैं। Capacity of solution to dissolve the solute, ये बात पहले सुनो कि मतलब कितना सॉल्यूशन में कितना और कब तक तुम सॉल्यूट को डालते रहोगे। मान लो तुम्हारे पास एक बीकर है और उसमें पानी है, तो उसमें तुम कब तक शक्कर डालते रहोगे डालते रहोगे, कोई तो एक टाइम आएगा ना जब तुम्हारी शक्कर घुलना बंद हो जाएगी, उसके अंदर डिसॉल्व होना बंद हो जाएगी। तो यही है कि हमें पता है कि we know that solution is a combination, combination of solute and solvent, और जितना we add more and more solute to the solvent to make the solution, हम ज़्यादा से ज़्यादा सॉल्यूट डालते हैं किसी भी सॉल्वेंट में सॉल्यूशन बनाने के लिए, क्योंकि हमें पता है कि solution is the solute plus solvent, ठीक है। इस बात को आपको ध्यान देना है। अगर हम लोग कंटिन्यू करें, if we continue the addition of solute to the dissolution of, अगर, अगर हम कंटिन्यूसली सॉल्वेंट में सॉल्यूट डालते रहे तो एक ऐसा टाइम आएगा कि डिसोल्यूशन स्टॉप हो जाएगा, यानी कि जो डिसॉल्व हो रहा था वो बंद हो जाएगा। क्योंकि यार थोड़े से अमाउंट ऑफ पानी में कितना शक्कर मिलाओगे, शक्कर मतलब सॉल्यूट फॉर एग्जांपल के लिए कह रहा हूँ, और वाटर मतलब यहाँ पे सॉल्वेंट है। तो अगर तुम किसी पानी में शक्कर मिला रहे हो अगर, तो कब तक मिला सकते हो, एक तो टाइम आएगा ना जब शक्कर घुलना बंद हो जाएगी, तो वही है कि डिसोल्यूशन एक टाइम पे स्टॉप हो जाएगा। तो ऐसी सिचुएशन में जब सिचुएशन क्रिएट होती है ना, तो ऐसी सिचुएशन को हम कहते हैं कि वो हमारा सॉल्यूशन जो है वो सैचुरेटेड बन चुका है। तो आप कहोगे कि व्हाट इज सैचुरेटेड सॉल्यूशन, तो भाई सैचुरेटेड सॉल्यूशन जो होता है वो कुछ और नहीं, कन-, ये कंटेन करता है मैक्सिमम अमाउंट ऑफ सॉल्यूट को, और कौन सा सॉल्यूट जो कि डिसॉल्व होता है in a given amount of solvent, ठीक है। तो मैक्सिमम अमाउंट ऑफ सॉल्यूट जो कि डिसॉल्व होता है कहाँ पे, सॉल्वेंट में, ठीक है। ऐसे ही, अ, सॉल्यूशन को हम सैचुरेटेड सॉल्यूशन कहते हैं। एक बात ध्यान रखना कि अगर सॉल्यूट सॉल्वेंट में डिसॉल्व होता है तो सॉल्यूशन बनता है, और अगर सॉल्यूशन का क्रिस्टलाइजेशन होता है तो फिर वापस से सॉल्यूट और सॉल्वेंट हमें मिल जाते हैं। तो इस बात को आपको ध्यान रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Exactly the meaning of solubility, what is solubility, याद कर लो अच्छे से। The solubility of a solute is its amount per unit volume of a saturated solution at a specific temperature, ठीक है। तो व्हाट इज सॉल्युबिलिटी, किसी भी सॉल्यूट की सॉल्युबिलिटी कहलाती है कि per unit given amount of volume में कितना अमाउंट डिसॉल्व हो गया, ठीक है। किसी भी सैचुरेटेड सॉल्यूशन में, जो सैचुरेटेड सॉल्यूशन है, अब हम तो वो तो पता है ना कि सैचुरेटेड सॉल्यूशन में ऑलरेडी कुछ भी डिसॉल्व नहीं होता, बट स्टिल अगर सैचुरेटेड सॉल्यूशन में कितना अमाउंट ऑफ सॉल्यूट डिसॉल्व हो गया, यही कहलाती है सॉल्युबिलिटी ऑफ सॉल्यूट। यानी कि गिवन अमाउंट ऑफ वॉल्यूम यानी लीटर में कितने मोल डिसॉल्व हुआ, यानी मोल पर लीटर इसकी यूनिट होती है। अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे देख लो फैक्टर्स अफेक्टिंग दी सॉल्युबिलिटी के बारे में जानते हैं। तो ये तीन टाइप है, तीन फैक्टर्स हैं जो हमारे सॉल्युबिलिटी को यहाँ पे अफेक्ट करते हैं। तो पहला है nature of solute and solvent, दूसरा effect of temperature on solubility, तीसरा है effect of pressure on solubility. तो ये तीन है, इस बात को आपको यहाँ पे ध्यान देना है। इन तीनों को अभी हम यहाँ पे देखेंगे। तो nature of solute and solvent, effect of temperature on solubility, effect of pressure on solubility. तो पहले देखते हैं नेचर ऑफ सॉल्यूट के बारे में। तो आपने सुना ही होगा लाइक डिजॉल्व लाइक्स, यानी कि एक जैसे एक को डिजॉल्व करते हैं। अब आप ही बताओ, अगर आप मान लो आपके पास घर में कोका कोला है और घर में पानी है, पानी और कोका कोला को मिला दोगे दोनों जल्दी डिजॉल्व हो जाएंगे। लेकिन अगर पानी में शक्कर डालोगे तो शक्कर को घुलने में टाइम लगता है। क्यों? क्योंकि शक्कर जो है वो सॉलिड है और जो पानी है वो लिक्विड है, तो लिक्विड और सॉलिड को मिलने में टाइम लगेगा ना, लेकिन लिक्विड लिक्विड को मिलने में जल्दी मिल जाते हैं। जैसे कि एक इंसान दूसरे इंसान से जल्दी मिल जाता है, बट एक जानवर एक इंसान से जल्दी नहीं मिलता, क्योंकि जानवर काटता है भाई, मेरे को तो कुत्ता काटता है, मैं बाहर नहीं निकलता, मेरे को बहुत डर लगता है। चलो, तो लाइक डिजॉल्व लाइक्स, तो substances having similar intermolecular forces are like to be dissolve और सॉल्युबल इन ईच अदर। मतलब कि जिनके पास सिमिलर इंटरमोलिकुलर फोर्स होता है, फॉर एग्जांपल अगर लिक्विड के पास है, लिक्विड लिक्विड मिलाओगे तो उनमें सिंपल इंटर जो सेम टाइप का, सिमिलर टाइप का इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा, तो ऑब्वियस सी बात है कि वो जल्दी मिलेंगे। ठीक है, जैसे कि पोलार अगर सॉलिड को जल्दी डिजॉल्व करोगे पोलार सॉल्वेंट में तो डिजॉल्व हो जाएगा, नॉन पोलार को करोगे तो नॉन पोलार में नॉन पोलार जल्दी डिजॉल्व हो जाएगा। तो इस तरीके से डिसोल्यूशन होता है। <clears throat> चलिए आगे बढ़ते हैं, इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर की बात करते हैं। अब देखो भाई, पहले सीधी सी बात कहता हूं कि जो सॉल्युबिलिटी है इसका कोई सीधा सीधा कोरिलेशन नहीं है हमारे टेम्परेचर के साथ, ना तो एक्सोथर्मिसिटी के साथ ना इंडोथर्मिसिटी के साथ। आप कहोगे what is the meaning of exothermicity? तो कोई भी रिएक्शन में जब हीट बाहर जाती है तो उसे एक्सोथर्मिक रिएक्शन कहते हैं, और जब किसी रिएक्शन में हीट अंदर की तरफ एब्जॉर्ब होती है तो उसे एंडोथर्मिक कहते हैं। बट सॉल्युबिलिटी का टेम्परेचर से कोई लेना देना नहीं है, कोई डायरेक्ट रिलेशन है ही नहीं। ठीक है, मतलब आप कह दो कि अगर टेम्परेचर बढ़ेगा तो सॉल्युबिलिटी बढ़ेगी, या टेम्परेचर घटेगा तो सॉल्युबिलिटी घटेगी या बढ़ेगी, ऐसा कोई डायरेक्ट रिलेशन नहीं है। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल के लिए अगर मैं तुमको समझाऊं, देखो अगर टेम्परेचर बढ़ाते हो, ये सिंबल का मतलब है बढ़ाना, तो अगर टेम्परेचर तुम बढ़ाते हो, किसी में हीट को ऐड करोगे तो ऑब्वियस सी बात है टेम्परेचर बढ़ेगा ना किसी भी सिस्टम का। तो अगर तुम टेम्परेचर इंक्रीज करते हो तो सॉल्युबिलिटी बढ़ती है, बट किस में? एंडोथर्मिक रिएक्शन में। ठीक है, अगर टेम्परेचर बढ़ाते हो एंडोथर्मिक रिएक्शन में बाय एडिंग द हीट तो सॉल्युबिलिटी बढ़ जाती है, बट अगर टेम्परेचर बढ़ाते हो इन द एक्सोथर्मिक रिएक्शन तो वही सॉल्युबिलिटी डिक्रीज हो जाती है।
समझा अच्छे से? तो इस बात को आपको ध्यान देना है। तो कोई फिक्स यहाँ पे नहीं होता, बस इतना जितना लिख दिया उसको याद कर लो। अब आगे बढ़ते हैं, effect of pressure on solubility. तो भाई बताता हूँ सीधे से आपको कि pressure has no effect on solubility of the solid and liquid. क्यों ऐसा? क्योंकि किसी के भी फादर के अंदर दम नहीं है कि सॉलिड और लिक्विड को कंप्रेस कर सके। आप कहोगे क्या सर चैलेंज दे रहे हो हमको, हम भाई हाँ तुमको चैलेंज दे रहे हैं, ले लो ले लो कि क्या दो रुपये किलो मिल रहा है, चैलेंज ले लो, ठीक है। तो सॉलिड और लिक्विड जो है, सॉलिड और लिक्विड जो है ना, तो ये सॉलिड और लिक्विड जो है ये इनकम्प्रेसिबल है। इनकम्प्रेसिबल होने की वजह से इसको हम कंप्रेस कर ही नहीं सकते, तो प्रेशर का इसके ऊपर कुछ फर्क ही नहीं पड़ता है। मतलब यहाँ पे लॉल हो जाती है अगर तुम प्रेशर अप्लाई करोगे सॉलिड और लिक्विड में, तो क्योंकि ये इनकम्प्रेसिबल है, इस बात को आपको ध्यान देना है। चलो आगे बढ़ते हैं अभी। तो सॉल्युबिलिटी है जो यहाँ पे प्रेशर के लिए सिर्फ गैसेस के लिए अप्लाई होती है, क्योंकि गैसेस को तुम कंप्रेस कर सकते हो, जैसे बलून में तुम कितने भी गैस डाल दो इस हिसाब से, तो गैसेस के साथ यहाँ पे होता है। और अगर टेम्परेचर बढ़ाओगे तो भी सॉल्युबिलिटी हमारी इंक्रीज होती है, इस बात को ध्यान देना अच्छे से, ठीक है। अगर रिलेशनशिप की बात करूँ तो रिलेशनशिप हमारा हेनरीज लॉ से मिलता है कि अगर देखो यहाँ पे प्रेशर बढ़ाओगे तो हमारा सॉल्युबिलिटी इंक्रीज होगी, यानी solubility is directly proportional to pressure, this is देखो डेफिनेट रिलेशन। बट टेम्परेचर का कोई यहाँ पे डेफिनेट रिलेशन था ही नहीं कि ऐसा कुछ मिल जाए, ठीक है। तो हेनरीज लॉ इसी को कहते हैं कि अगर प्रेशर बढ़ाओगे तो सॉल्युबिलिटी बढ़ेगी, लेकिन ओनली फॉर गैसेस, ठीक है। इस बात को आपको समझ के रखना है। तो सॉल्युबिलिटी इज इक्वल टू यहाँ पे हमारा के एच पी, जो कि के एच क्या है, ये सॉल्युबिलिटी कॉन्स्टेंट है, इस बात को आपको समझ के रखना है। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग, vapour pressure of solution of a liquid in a liquid, ठीक है। यहाँ पे आप ध्यान देना कि vapour pressure of a solution a of a liquid in a liquid, ठीक है। कंसिडर कर लो कि तुम्हारे पास एक बाइनरी सॉल्यूशन है। बाइनरी मतलब एक ऐसा सॉल्यूशन जिसमें दो चीज़ों को यूज किया गया हो बनाने के लिए, यानी सॉल्यूट और सॉल्वेंट। देखो यहाँ पे ए वन और ए टू दो चीज़ें हैं जिनका इस्तेमाल किया गया है सॉल्यूशन को बनाने के लिए। तो हमने समझ लिया कि हमारे A one A two volatile liquid है और इनको हमने एक क्लोज कंटेनर में रख दिया है। अब जो यहाँ पे दोनों लिक्विड है दोनों वेपोराइज होते हैं। इवेंचुअली अगर हम कहें कि दोनों का जो हमारा वेपर है वो वेपर, मान लो जैसे कि देखिए ये हमारा एक यहाँ पे कंटेनर है, तो इसमें यहाँ पे मैंने पानी डाल दिया। अब इनको वेपोराइज करोगे तो इनका वेपर ऊपर जाएगा। थोड़े टाइम बाद क्या होगा, इनका वेपर खुद नीचे की तरफ प्रेशर लगाने लगेगा, वेपर का प्रेशर यहाँ पे अप्लाई होगा, यानी वेपर प्रेशर यहाँ पे अप्लाई होना शुरू हो जाएगा वेपर फेज में, ठीक है। तो यहाँ से रिलेशन कैसे आप लोग को मिलेगा कि कितने मोल फ्रैक्शन में प्रेशर अप्लाई किया जा रहा है सॉल्यूशन में, कितने अमाउंट ऑफ सॉल्यूशन में प्रेशर अप्लाई किया जा रहा है, तो कैसे रिलेशन पता करोगे, तो ये रिलेशन राउल्ट्स लॉ से मिलता है। तो what is exactly Raoult's law, यहाँ देखो मैंने लिख रखा है statement, it state that's a partial pressure vapour pressure of any volatile component. What is volatile? Volatile मतलब जिसका वेपर निकलता हो, जो वेपराइज होना जानता हो, जो वेपराइज हो सकता हो वही है वोलेटाइल कंपोनेंट।
Of a solution is equal to vapor pressure of the pure component multiplied by its mole fraction in a solution. देखो कहने का मतलब सिर्फ यही है कि देखो यहाँ पे जरा ध्यान से समझोगे तो सब कुछ जानोगे। यानी कि देखो सिंपल सी बात है कि अगर पार्शियल वेपर प्रेशर जो है वो इक्वल होता है vapour pressure of pure component और उसके मोल फ्रैक्शन के। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि देखो P1 है, P1 हमारा ये पार्शियल वेपर प्रेशर है और P1 not जो है, P1 not pure component का प्रेशर है और x1 हमारा मोल फ्रैक्शन है। तो देखो यहाँ पे तो partial vapour pressure of the component is equal to multiplication और, और product of, product of mole fraction and vapour pressure of pure component. तो P1 not pure component का vapour pressure, x1 mole fraction, P1 partial vapour pressure, ठीक है। तो यहाँ पे देखो partial vapour pressure is equal to the product of mole fraction and vapour pressure of pure component. This is the Raoult's law जो मैंने अभी इंग्लिश में बोला और यहाँ पे जो मैं आपको एनिमेट किया ये राउल्ट्स लॉ है। इक्वेशन नंबर 1 दे दिया, बाकी तो आप खुद रीड कर लोगे ना यार, ठीक है। A one A two respectively हमारे प्रेशर है, फिर हमारा टोटल प्रेशर है पी वन पी टू हो जाएगा। यहाँ से पी वन हमको इतना मिला, पी टू इतना मिला, यहाँ पे दोनों को पुट कर दिया। फिर हमको पता है कि in the binary solution X one is equal to one minus X two होता है, तो यहाँ से हम निकाल के और देखो हर एक्स वन के जगह में एक्स टू के जगह में ये वैल्यू पुट कर देंगे। फिर देखो यहाँ पे पी वन पी टू मिल जाएगा, है ना। समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? एक्स वन की वैल्यू निकाल के यहाँ डाल दो, यहाँ डाल दो, उसके बाद पी वन को अंदर मल्टीप्लाई कर दो, फिर यहाँ पे P two minus P one मिल जाएगा, X two plus P one naught, ठीक है। आप इसको चाहो तो डेल्टा पी भी लिख सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से आप फाइंड कर सकते हो। देखो यहाँ पे, और ये हमारे, हमारे रिलेशन हो जाएंगे और ये कॉम्पोजिशन है हमारा, इसको रीड कर लो, 2-3 मार्क्स को आ सकता है। तो बस इतना सा आप लिख दोगे एग्जाम में, दैट्स सो सिंपल। मैंने एक जगह पे जितना बता दिया है उतना ही आपको एग्जाम में बताना है एंड नथिंग। और अगर आप चाहो तो इसकी एक डायग्राम भी बना सकते हो, तो ये सब आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो मैं मानता हूँ कि राउल्ट्स लॉ थोड़ी बड़ा है बट हार्ड नहीं है। यहाँ तक अगर आपको समझ गया है ना तो इसके आगे का यहाँ तक आपको समझ गया ना, बस इतना भी सॉल्व कर दो, ये खत्म काम 25 है बस। देखो भाई एक बात, कितना सिंपल है राउल्ट्स लॉ यार। देखो कैसे, देखो पार्शियल वेपर प्रेशर मान लो पी वन है, तो partial vapour pressure is equal to product मतलब मल्टीप्लिकेशन, तो product of mole fraction and vapour pressure of pure component, ठीक है। इस तरीके से आप यहाँ पर लिख सकते हो। तो बस यही है राउल्ट्स लॉ, इसी को इंग्लिश में यहाँ पे देखो लिख रखा है, यहाँ पे इंग्लिश में इसको लिख रखा है बस। और इतना मिल गया ना आपको, दोनों प्रेशर को ऐड करो और इसको, इसको यहाँ पे तुम लोग कर दो ऐसे एडिशन, और एक्स वन की वैल्यू ये डाल दो। ये बाइनरी सॉल्यूशन का रूल आगे भी इसको देखोगे तुम लोग, और यहाँ पुट करके इसको सॉल्व कर दो, खत्म राउल्ट्स लॉ। कितना आसान है यार, है ना। समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? तो इसको आपको यहाँ पे समझ के रखना है और कुछ नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं अभी।
अब आते हैं आइडियल सॉल्यूशन की तरफ कि भाई exactly ideal and non ideal solution कहलाता क्या है। तो आइडियल सॉल्यूशन हमारा वो सॉल्यूशन होता है जो ऑबे करता है राउल्ट्स लॉ को, यानी कि वही जो वेपर प्रेशर है उसको अगर तुम लोग यहाँ पे आ, मतलब इक्वल रहता है mole fraction and pure component के, है ना, vapour pressure of pure component के इक्वल रहता है, तो वो ऑबे करे हमारे राउल्ट्स लॉ को। दूसरी बात, जो यहाँ पे हमारा मैक्सिमम एंथैल्पी होती है जीरो हो, यहाँ पे जो मिक्सिंग की हमारी वॉल्यूम है वो हमारे यहाँ पे जीरो होनी चाहिए, ठीक है। तो ये सब हमारे यहाँ पे क्या होते हैं, ideal solution. What is non ideal solution? तो this solution do not obey Raoult's law और vapour pressure of this solution can be higher और lower than those of vapour component. और डेविएशन फ्रॉम यहाँ पे राउल्ट्स लॉ की अगर बात करूँ तो दो टाइप के डेविएशन है। पहला है पॉजिटिव डेविएशन, ये डायग्राम एग्जाम यूज करना, निगेटिव डेविएशन ये डायग्राम यूज कर लेना। तो दोनों डायग्राम इज मोस्ट इंपॉर्टेंट। आपके क्वेश्चन बैंक में भी एक सॉल्यूशन दिया हुआ है, क्वेश्चन बैंक में यहाँ से क्वेश्चन है, ठीक है, कि positive deviation and negative deviation and the difference between the ideal solution and the non ideal solution. तो प्लीज ये जो आपको यहाँ पे स्लाइड में अभी इस वक्त दिख रहा है, इसको जो छोड़ के जाएगा वो बड़ा पछताएगा। हमें जो छोड़ के जो तुम जाओगे बड़ा पछताओगे, ठीक है। तो colligative properties of non electrolytic solution, तो भाई नॉन इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन में चार टाइप की कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी होती हैं। बच्चा भी जानता है, बच्चा नहीं जानेगा फिलहाल क्योंकि बारहवीं में सिलेबस में है, ठीक है <laughs> ठीक है, तो बच्चा नहीं जानेगा, बट स्टिल तुम तो जानोगे ना। तो चार टाइप की यहाँ पे प्रॉपर्टियाँ होती हैं नॉन इलेक्ट्रोलाइट के लिए। पहला vapour pressure lowering, boiling point, freezing point, osmotic pressure. यही चारों को आज हमें पढ़ना है। पहले हम वेपर प्रेशर लोवरिंग देखेंगे, फिर हम बॉइलिंग पॉइंट एलिवेशन देखेंगे, फिर हम फ्रीजिंग पॉइंट डिप्रेशन देखेंगे, फिर ऑस्मोटिक प्रेशर देखेंगे और आज का हमारा वीडियो खत्म हो जाएगा। तो देखो यही चारों अभी हम पढ़ेंगे, ठीक है, यही चारों को अभी हम पढ़ेंगे। लेट्स बिगिन, ठीक है। चलो यहाँ देखो, तो सबसे पहले कौन सा देखने जा रहे हैं, वेपर प्रेशर लोवरिंग। देखो यहाँ पे वेपर प्रेशर लोवरिंग यहाँ देख रहा हूँ। अच्छा भाई बता देना मेरी राइटिंग कैसी है यार। राइटिंग, मैं भाई लड़का हूँ और लड़कों की राइटिंग खराब होती है, राइटिंग तो लड़कियों की सही होती है, और भाई लड़कियाँ पता नहीं क्यों इनकी इतनी अच्छी अच्छी राइटिंग होती है। ये भी जैसे ब्यूटीफुल होते हैं वैसे ही इनकी राइटिंग भी ब्यूटीफुल होती है। हम तो ठहरे पहाड़ी आदमी, ठीक है, हमारी राइटिंग कुछ भी अच्छी नहीं होती, ठीक है, भाई पहाड़ का नहीं हूँ मैं, वैसे बस कह दिया मैंने, ठीक है। चलो यहाँ पे तो वेपर प्रेशर लोवरिंग, अब यहाँ देखो क्या होता है <laughs> ठीक है, वेपर प्रेशर लोवरिंग। तो when a liquid enclosed in a container, when a liquid enclosed in a container is in equilibrium with its vapours, the pressure exerted by the vapour on the liquid is its vapour pressure. देखो कहने का मतलब क्या है कि देखो यहाँ पे जैसे कि ये हमारा क्या हो गया, ये हमारा एक डब्बा है और इसके अंदर तुमने कोई भी लिक्विड डाल रखा है, और लिक्विड डाल जब रखा है तुमने तो लिक्विड मान लो इक्विलिब्रियम स्टेट में है, तो इसका जो वेपर निकलेगा ना, गर्म करोगे नीचे से तो वेपर निकलेगा, तो वो वेपर इसी के कंटेनर की वॉलों में बहुत प्रेशर एक्सर्ट करेगा। तो बस वही है वेपर प्रेशर, जो प्रेशर वेपर के थ्रू लगाया जा रहा हो वही प्रेशर हमारा वेपर प्रेशर कहलाता है। इस बात को आपको ध्यान देना है। द इंपॉर्टेंट पॉइंट इज, कि अगर हमारा कोई नॉन वोलेटाइल या नॉन आयोनाइजेबल हमारा कोई सॉलिड है तो वो डिजॉल्व होता है लिक्विड सॉल्वेंट में, इस बात को आपको ध्यान देना है। और उसका जो वेपर प्रेशर होगा सॉल्यूशन का वो हमेशा लोअर रहेगा प्योर सॉल्वेंट से। तो एक बात ध्यान रखो, व्हाट इज प्योर सॉल्वेंट, जिसमें ज़्यादा कुछ, अ, मिक्सिंग या फिर कुछ ज़्यादा उसके अंदर, अ, मतलब, कंटामिनेशन नहीं होता है, वो प्योर सॉल्वेंट होता है, जैसे वाटर वगैरह प्योर वाले, ठीक है। बट अगर कोई और सॉलिड के साथ अगर तुमने सॉल्यूशन कोई उठाया, जैसे शरबत वगैरह हो गई, ठीक है, उसको उठाया ना, तो याद रखो अगर शरबत का वेपर प्रेशर निकालोगे और प्योर वाटर का निकालोगे तो आप ही बताओ ज़्यादा वेपर प्रेशर किसका होगा, वाटर का होगा ना, यानी प्योर सॉल्वेंट का रहेगा। तो याद रखो कि कभी भी हमारा लोअर होता है वेपर प्रेशर किसी भी प्योर सॉल्वेंट से, किसी भी सॉल्यूशन का वेपर प्रेशर अगर निकालोगे ना तो लोअर रहेगा प्योर वाले से, इस बात को ध्यान रखो। तो हमने कंसिडर कर लिया P1 vapour pressure of P1 not जो है ऊपर जीरो लगा रखा है, तो ये vapour pressure of pure solvent है, और P जो है यहाँ पे vapour pressure of normal solution है, इस बात को आपको ध्यान देना है। तो आप ही बताओ कि जो हमारा नॉर्मल सॉल्यूशन है उसका वेपर प्रेशर कम रहेगा ना, तो यानी कि delta P is equal to pure वाले का ज़्यादा है माइनस नॉर्मल वाले का कम है, तो हम लोग डेल्टा पी ऐसे लिख सकते हैं। तो delta P is the vapour pressure lowering, ये हमारा कहलाएगा, ठीक है। इस बात को आपको यहाँ पे अच्छे से समझ के रखना है। चलिए अभी हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, आगे के कॉन्सेप्ट को सीखते हैं। हम लोग यहाँ पे Raoult's law for solution of non volatile solute की बात करते हैं। किसकी बात करते हैं? Raoult's law for solution of non volatile solute. देखो तो Raoult's law for solution of non volatile solutes की बात करते हैं। तो ये एक ऐसा लॉ है जो स्टेट करता है कि द, वही सेम चीज है यार, the pressure of a solvent over the solution, the pressure of solvent over the solution is equal to the vapor pressure of pure solvent. ये vapor pressure of pure solvent है, मल्टीप्लाइड बाय, देखो multiplied, multiplied by mole fraction in the solution, यानी x1 is the solution. समझा अच्छे से, इस बात को आपको ध्यान देना। तो यही हमारा राउल्ट्स लॉ, ठीक है। तो अब यहाँ पे जरा आपको ध्यान देना है कि इन द बाइनरी सॉल्यूशन हमको पता है कि x1 plus x2 होता है, यानी कि सॉल्यूट प्लस सॉल्वेंट मिला के उसका सॉल्यूशन मोनोटॉनिक होता है 1, ठीक है, इस बात को समझना है। तो यहाँ से x1 की वैल्यू 1 माइनस एक्स टू निकल जाएगी, ठीक है। अब हमको ये पता चल गया है तो इसको यहाँ रख देंगे और x1 की वैल्यू यहाँ पे पुट कर देंगे तो 1 माइनस एक्स टू बन जाएगा। यहाँ पे p1 को अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो p1 not, p1 not ऐसे बन जाएगा। अगर इस p1 को वहीं रखें और इस पी वन को उधर भगा दें, इस पी वन नॉट को वहीं रखें और इस पी वन को उधर भगा दें, तो P one naught minus P one बन जाएगा और इक्वल टू यहाँ पे P one naught X two आ जाएगा। यानी कि यहाँ पे देखो, और जो P one minus P one है, मतलब P one naught minus P one है, ये तो हमारा डेल्टा पी होता है, तो यहाँ डेल्टा पी डाल दो और P one naught X one, इसको याद रखो, this is the lowering vapour pressure का रिलेशन है और राउल्ट्स लॉ का रिलेशन है, इसको ध्यान रखो। आगे आते हैं relative lowering of vapour pressure. तो भाई आपको पता है कि रिलेटिव लोवरिंग वेपर प्रेशर क्या होता है, जानते हो? It is the ratio, ratio मतलब division, ratio of vapour pressure lowering of solvent यानी डेल्टा पी, ठीक है, divided by vapour pressure of a pure solvent that is P one naught.
तो ratio vapour pressure lowering of a solvent delta P कहलाता है और vapour pressure of pure solvent P one naught कहलाता है। तो delta P upon P one naught क्या हो जाएगा, पी वन नॉट वैसे ही रहेगा और delta P minus P one मिलेगा। अब हमको अभी अभी पता चला कि delta P is equal to, देखो यहाँ पे अभी अभी हमको क्या मालूम पड़ा कि delta P is equal to, ये मैं आगे टॉपिक ये देखो जिसमें ब्लैक के ऊपर येलो रहता है ना, वो टॉपिक नए वाले होते हैं, नए टॉपिक होते हैं, ठीक है, इस बात को समझ के रखना। देखो अब आपको, अब आप कहोगे कि सर आपने इसका हैंड रिटर्न नहीं लिखा। अरे भाई हम सब पागल थोड़ी हैं, हम सबको पता है कि यही चीज़ तो सेम है, कितना प्यारा सा यहीं पे लिखा हुआ है, इसमें क्या हैंड रिटर्न लिखने का फोकट में टाइम बर्बाद होता है। तो तुम भी इसको सीधा सीधा याद करने का, और क्या, मैंने अंडरलाइन कितना अच्छा करके रख दिया, कलरफुल बढ़िया सा। तो delta P is equal to P one naught X two है, तो यहाँ पे देखो क्या बन जाएगा। अब अगर आप यहाँ से पी वन नॉट को डेल्टा पी के नीचे लेके जाएंगे तो ये एक्स टू मिलेगा ना, यस, तो delta P upon P one naught is equal to X two मिल जाएगा। और delta P upon P one naught की वैल्यू कितनी है, P one naught minus P one upon P one naught, तो देखो वही आ जाएगा। मतलब एक हमको अच्छा सा रिलेशन मिला ये वाला, तो ये रिलेशन याद रखना, यही relative lowering of vapour pressure. तो यहाँ से काम हमारा पच्चीस हो गया। अगर आप चाहो तो मुझे यहाँ पे फॉलो कर सकते हो। चलो आगे निकलते हैं <laughs> ठीक है, चलो आगे निकलते हैं। Molar mass of solute from vapour lowering pressure, मतलब वेपर प्रेशर लोवरिंग, अभी भी वेपर, वेपर प्रेशर लोवरिंग खत्म नहीं हुआ है। चलो तो we know that delta P upon P one naught X होता है, ये अभी अभी हमने फाइंड किया, ये इक्वेशन नंबर वन दे दो। आगे बढ़ते हैं, the mole fraction of a component, the mole fraction of a component, ये हमको पता है, हमने इलेवेंथ में पढ़ा था। The mole fraction of component of a solution is equal to its mole divided by the total moles in the solution. बोलता हूँ देखो, the mole fraction of a component is, the mole fraction of a component ये is equal to, is equal to, देखो मैं यहाँ पे, अ, एनिमेट कर रहा हूँ, यहाँ पे मतलब एनिमेट कर रहा हूँ। देखो the mole fraction of component, the mole fraction of component is equal to, equal to mole divided by N, मतलब मोल होता है तो एन टू भी मोल ही होगा ना, तो एन टू यानी mole divided by, divided by total, देखो यहाँ पे total mole in the solution, total mole in the solution, इस बात को आपको ध्यान देना है, ठीक है। एन वन एन टू क्या होता है, एन वन हमारा मोल ऑफ द सॉल्वेंट है, याद रहे N one mole of solvent है, N two mole of solute है। आगे बढ़ते हैं, कभी भी जिंदगी में याद रखना कि जो सॉल्वेंट का मोल होता है बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि सॉल्वेंट बहुत ज़्यादा, अब अगर आप शक्कर और शरबत मिलाते हो तो आप ही बताओ कि जो आपके घर में शरबत बनती है उसमें शक्कर ज़्यादा रहेगी कि कम रहेगी एज कंपेयर टू पानी? पानी कम रहेगा कि शक्कर जा-, कम रहेगी? अरे भाई शक्कर कम रहेगी ना, पानी ज़्यादा रहेगा, लिक्विड ज़्यादा रहेगा ना। तो सिंपल सी बात है कि यहाँ पे उसका फ्रैक्शन ज़्यादा होगा। तो एन वन मान लो बहुत ज़्यादा है, तो इसका मतलब एन वन बहुत ज़्यादा है, एन टू बहुत कम है। तो यानी कि N one plus N two को अगर समझ लो कि अप्रॉक्सीमेटली ऐसा मान लो, सपोज कर लो यार, प्लीज सपोज कर लो कि एन वन आ गया, समझा कि नहीं समझा, N one plus N two N one है, क्यों? क्योंकि एन टू बहुत ही ज़्यादा छोटा है, लिख के भी फायदा नहीं है, इसलिए कह रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे X two is equal to क्या मिलेगा, एन टू अपॉन यहाँ पे एन वन मिल जाएगा, यानी N two upon N one मिल गया। तो यहाँ पे आप जरा ध्यान दो अच्छे से कि delta P upon P one और एक्स की वैल्यू कितनी है यहाँ पे, यहाँ पे एक्स टू डाल दो, ठीक है। तो एक्स की वैल्यू कितनी है यहाँ पे, एक्स की एक्स की value N two upon N one मिली, यानी delta P upon P one naught कितना मिलेगा, N two upon N one मिल जाएगा, समझा। इक्वेशन नंबर टू दे दो ना। अब सपोज करो कि डब्ल्यू टू यहाँ पे जो हमारा है, सपोज करो कि यहाँ पे जो हमारा डब्ल्यू टू है, डब, अरे भाई मिट क्यों जा रहा है, ठीक है, डब्ल्यू टू है, मतलब इतना प्यार से लिखा है, ठीक है, इसको बहुत प्यार करना पड़ता है। W two is equal to हमारे यहाँ पे जो है, ये मान लो सॉल्यूट का वेट है और डब्ल्यू वन सॉल्वेंट का वेट है। कभी भी याद रखें ना कि वन वाला हमेशा सॉल्वेंट के लिए होता है, टू वाला हमेशा सॉल्यूट के लिए होता है, ठीक है। यहाँ पे देखो तो जो हमारा अभी आपको पता है कि मोल क्या होता है, mole, mole is equal to क्या होता है बताओ जरा, मास अपॉन मोलार मास होता है। तो डब्ल्यू टू क्या है, वेट है, यानी कि समझो मास जैसा है, और एम टू हमारा मोलार मास है। तो N two is equal to W two upon M two और N one is equal to W one upon M one, यानी एम वन और एम टू क्या है, molar masses of the M one हो गया सॉल्वेंट के लिए, एम टू हो जाएगा सॉल्यूट के लिए। चलो अब आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ से N two upon N one पता है ना, तो एन टू एन वन की वैल्यू यही पुट कर देंगे। तो हमको पता है कि X two is equal to delta P upon P one naught होता है, और यहाँ पे delta P upon P one naught क्या होता है, N two upon N one. तो देखो एन टू की value W two upon M two और एन वन की value W one upon M one, देखो यहाँ पुट कर दिया। बस हमको देखो एक रिलेशन मिल गया अच्छा खासा प्यारा सा। अब देखो delta P upon P one naught हमको यही होता है ना, आप बोलोगे ये किधर है सर, अरे भैया दिखाता हूँ, देखो यहाँ पे ये देखो, याद है तो आबाद है, भूल गए तो बर्बाद है। तो delta P upon P one देखो ये वैल्यू मिल गई, तो और क्या ही चाहिए आपको, ठीक है। देखो यहाँ पे तो delta P upon P one और relative lowering of vapour pressure ये मिल गया, और ये तो है ही है यहाँ पे देखो, और ये हमारा को ये अभी नया इक्वेशन मिल गया। तो बस इतना आपको याद रखना है और कुछ नहीं। तो इस तरीके से अगर याद रखोगे तो आबाद रहोगे, भूल जाओगे तो बर्बाद रहोगे। चलो आगे निकलते हैं अभी, तो बॉइलिंग पॉइंट एलिवेशन की तरफ चलते हैं। अब देखो हमारा अगली वाली हमारी यहाँ पे चल रही है, देखो वेपर प्रेशर खत्म, आपको दिखाता हूँ। देखो वेपर प्रेशर लोवरिंग का देखो क्या क्या हमने पढ़ा। वेपर प्रेशर लोवरिंग पहली बात क्या होता है, यहाँ तक आ जाओ। फिर देखो ये जितने भी ब्लैक के ऊपर येलो है ना, समझा न्यू टॉपिक है। देखो तो ये इतना हमने वेपर प्रेशर लोवरिंग का पढ़ लिया। फिर राउल्ट्स लॉ का रिलेशन देख लिया वेपर प्रेशर लोवरिंग के साथ, देखो यहाँ पे। फिर हमने relative lowering of vapour pressure देख लिया। फिर हमने वेपर प्रेशर के साथ ही मोलार मास को फाइंड कर लिया, देखो यहाँ पे हमको मिल गया मोलार मास का रिलेशन मिल गया लोवरिंग ऑफ वेपर प्रेशर के साथ ही। अब बस तो हमको तीन चीजें देखनी होती है, एक तो खुद वेपर प्रेशर लोवरिंग, फिर उसका रिलेशन राउल्ट्स लॉ के साथ, फिर उसका relation relative lowering of vapour pressure, फिर मोलार मास निकाल लिया लोवरिंग वेपर प्रेशर का। अब काम 25 हो गया। अब निकलते हैं बॉइलिंग पॉइंट की तरफ। अब हम बढ़ेंगे बॉइलिंग पॉइंट की तरफ। तो बॉइलिंग पॉइंट में भी यही सब निकालेंगे। देखो तो पहले बॉइलिंग पॉइंट के बारे में जान लेते हैं। तो बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है कि पॉइंट ऑफ द टेम्परेचर, यहाँ पे देखो जरा अच्छे से, बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है, point of the temperature where liquid starts boiling, समझा। एक ऐसा जैसे कि मान लो अब मैं वाटर की बात करता हूँ तो वाटर को गर्म करना शुरू करो, 10 डिग्री, फिर 11 डिग्री, 12 डिग्री, ऐसे 98 डिग्री, 100 डिग्री तक जाओगे। 100 डिग्री सेल्सियस में जैसे जाओगे ना तो पानी हमारा बॉयल होना शुरू हो जाता है।
ठीक है, इस बात को आपको समझ के रखना है। तो जैसे ही हमारा वाटर बॉयल होना शुरू होगा तो कब भी, कब किस पॉइंट ऑफ टेम्परेचर में बॉयल होना शुरू हुआ, 100 डिग्री सेल्सियस में, मतलब 100 degree Celsius is the boiling point of the water, यानी कि point of temperature where liquid starts boiling, यही होता है boiling point. What is boiling point, यहाँ पे आपको समझ गया अच्छे से, okay. Now boiling point of the solvent हमेशा ध्यान रखना कि एलिवेटेड बाय, एलिवेटेड मतलब बढ़ना, बढ़ जाता है by dissolving a non volatile solute into it. अब आप ही बताओ, अगर मान लो कोई कंटेनर है और उसमें आपने पानी डाल दिया और उसके अंदर अगर आप मान लो आपने कोई ऐसा सॉल्यूट, अ, सॉल्यूट डाल दिया जो डिजॉल्व ही नहीं होता है, जो नॉन वोलेटाइल है, जिसका वेपर बनता ही नहीं है, वोलेटाइल का वेपर बनता है, नॉन वोलेटाइल का वेपर नहीं बनता, तो अगर आपने ऐसा डाल दिया जिसका वेपर बनता ही नहीं है तो भाई करते जाओ फिर गर्म, जिंदगी में वो गर्म ही नहीं होगा, तो इसीलिए एलिवेट होता है। तो जितना गर्म करोगे उतना टेम्परेचर बढ़ेगा ना, तो उतना उसका बॉइलिंग पॉइंट बढ़ेगा ना। तो बॉइलिंग पॉइंट ऑफ सॉल्वेंट हमेशा एलिवेट होता है अगर नॉन वोलेटाइल सॉल्वेंट का यूज करते हो तो। कंसिडर कर लो कि टी बी नॉट, जैसे अभी तक हमने P one naught P one पढ़ रहे थे, वैसे यहाँ पे टी बी नॉट हमारा बॉइलिंग पॉइंट है प्योर सॉल्वेंट का, ठीक है, और टी बी है ये boiling point of the solution है। तो आप ही बताओ कि प्योर सॉल्वेंट का हमेशा यहाँ पे कम रहेगा ना इस वक्त, क्योंकि हम लोग बॉइलिंग पॉइंट की बात कर रहे हैं, we are not talking about vapour pressure, we are not talking about vapour pressure, vapour pressure pure solvent का ज़्यादा होता है, वी आर टॉकिंग अबाउट किसका, हम लोग यहाँ पे बॉइलिंग पॉइंट की बात करते हैं। तो बॉइलिंग पॉइंट क्या है, टेम्परेचर है भाई, जिसको ज़्यादा टेम्परेचर दोगे वो ज़्यादा बॉइलिंग पॉइंट रहेगा, समझा कि नहीं समझा, ठीक है। तो अभी अभी हमने देखा ना कि नॉन वोलेटाइल सॉल्वेंट के लिए हमारा वेपर प्रेशर ज़्यादा एलिवेटेड रहता है, तो आप ही बताओ कि सॉल्यूशन का ज़्यादा होगा कि सॉल्वेंट का, आप बताओ। तो पूरा सॉल्यूशन कॉम्प्लेक्स होता है कि सॉल्वेंट कॉम्प्लेक्स होता है? मान लो अगर एक शरबत है एक ग्लास में और एक ग्लास में सिर्फ पानी है, ठीक है, तो पानी जल्दी बॉईल होगा ना, जबकि शरबत को बॉईल होने में टाइम लगेगा क्योंकि शरबत में शक्कर भी मिली हुई है, समझा। तो सॉल्यूशन का बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा रहेगा ना, टेम्परेचर ज़्यादा मतलब बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा, ठीक है, तो शरबत यानी सॉल्यूशन का टेम्परेचर ज़्यादा रहेगा। तो यहाँ पे ध्यान दो कि वी नो दैट कि boiling point of solution is always more than boiling point of pure solvent यानी कि वाटर, ठीक है। तो यहाँ से T B minus T B naught आ जाएगा, टी बी नॉट, समझा ना ये रिलेशन कैसे आया, याद रखना टोटली डिफरेंट है, वेपर प्रेशर से उल्टा है, ठीक है, इसको समझ के रखो। तो कम 25 हो गया हमारा बॉइलिंग पॉइंट एलिवेशन का, कितना प्यारा लिखा है ना मैंने, याद कर लो यार, पढ़ने में मजा आता है, कलरफुल बनाने में बहुत टाइम लगता है रे बाबा। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। तो boiling point elevation as a consequences of vapour pressure lowering, तो इसकी डायग्राम आएगी एग्जाम में, बना देना, ज़्यादा समझाने उमझाने की जरूरत नहीं है, इतना समझाते बैठोगे तब तो काम 25 हो जाएगा, फिर तुम्हारा लेना देना नहीं इतना बता के, बस इतना इस, इस डायग्राम को बता देना। चलो आगे निकलते, डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है, पहले कह रहा हूँ, बार बार बाद में रोना मत, एग्जाम में आएगा तो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अभी। अब यहाँ देखो boiling point elevation and concentration of solute, इसको पढ़ लो। देखो तो भाई boiling point elevation is directly proportional to the molality of the solution, यानी कि कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सॉल्यूट का मतलब ही होता है मोलालिटी, मोलालिटी कह लो या कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सॉल्यूट कह लो, बात एक ही है, ठीक है। तो हमारा जो बॉइलिंग पॉइंट एलिवेशन होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रहता है किसको, मोलालिटी को, यानी कि डेल्टा टीबी क्या है हमारा बॉइलिंग पॉइंट एलिवेशन है। डेल्टा टीबी यहाँ से क्या था, कितना बॉइलिंग पॉइंट हमारा बढ़ा, तो हम अगर यहाँ पे सॉल्यूशन का boiling point minus pure solvent का बॉइलिंग पॉइंट माइनस कर देंगे तो हमारा यहाँ पे क्या आ जाएगा, बॉइलिंग पॉइंट एलिवेशन यानी डेल्टा टीबी मिल जाएगा। तो डेल्टा टीबी यानी बॉइलिंग पॉइंट एलिवेशन, तो डेल्टा टीबी यानी boiling point elevation directly proportional होता है मोलालिटी को, यानी स्मॉल एम को, स्मॉल एम को हमारा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। तो यहाँ पे अभी प्रोपोर्शनलिटी के साइन को हटाने के लिए केबी लाएंगे ना, और केबी क्या है हमारा बॉइलिंग पॉइंट कांस्टेंट है। अगर मान लो हमारी मोलालिटी वन मान लो सपोज दैट ले लिया, तो हमको क्या मिलेगा, तो के बी इज इक्वल टू यहाँ पे डेल्टा टी बी के इक्वल मिल जाएगा हमको। चलो यूनिट निकाल लेते हैं यार। तो delta T B upon M, M क्या है मोलालिटी यानी मोल पर केजी, और डेल्टा टी बी टेम्परेचर है मतलब केल्विन, तो केल्विन ये केजी ऊपर जाएगा तो केल्विन केजी, और ये मोल ऊपर जाएगा तो पर मोल, तो केल्विन केजी मोल पर मोल ऐसे आ जाएगा हमारी यूनिट, ठीक है। तो इसको याद रखना, boiling point elevation of concentration of solute. चलो आगे निकलते हैं, molar mass of the solute from boiling point elevation. अब देखो आ गया ना मोलार मास, मैंने बोला ना चारों कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी में हम मोलार मास को फाइंड कर रहे होंगे, इस बात को आपको ध्यान देना है। चलिए तो we know that कि delta T B is equal to K B M हमको पता है। नाउ ये सब जिसमें भी ब्लैक के ऊपर येलो नया टॉपिक है, पहले कह देता हूँ। तो molality is equal to mass upon mass of solute upon molar mass of solute होता है, ठीक है, इसको आपको समझ के रखना है। तो अब देखो भाई, मास ऑफ सॉल्यूट यानी कि एन, एन का मास क्या होगा बताओ जरा आप लोग यहाँ पे। अगर सॉल्यूट को हम किससे दिखाते हैं, एन टू से दिखाते हैं, तो यहाँ पे क्या आएगा, W two upon M two आ जाएगा। देखो यहाँ पे W two upon M two mole, ठीक है। मास ऑफ सॉल्वेंट यानी कि एन वन होता है ना, तो N one is equal to W M, W one आ जाएगा, सॉरी, ठीक है। तो ये N one is equal to यहाँ पे डब्ल्यू वन आ जाएगा अपॉन में यहाँ पे एम वन, देखो यहाँ पे आ गया, समझा। बट यहाँ क्या बोला, के जी में ना, यहाँ पे के जी में बोला है ना, तो यहाँ पे डब्ल्यू वन अपॉन थाउजेंड थोड़ा मल्टीप्लाई कर देना क्योंकि के जी में चाहिए और हमको सब चीज़ें ग्राम में पता होती है, डब्ल्यू टू एम वन वगैरह वगैरह दुनियादारी सब हमको म-, ग्राम में पता होती है। तो बस यहाँ पे थोड़ा सा तुम थाउजेंड से मल्टीप्लाई मार देना और नथिंग, आपका काम पूरा बन जाएगा। ओके, जब आप इसको सॉल्व करोगे ना अच्छे से तो ये एम टू नीचे आएगा, ये थाउजेंड ऊपर जाएगा। देखो थाउजेंड डब्ल्यू टू और नीचे एम टू डब्ल्यू वन और ये मोल के जी ऊपर गया, इतना आ जाएगा। This is the molality. चलो अब इक्वेशन वन से देखो, यहाँ पे इक्वेशन वन ये है ना, ठीक है, समझ रहे हो। तो इक्वेशन वन ये वाला है ना। अब देखो ध्यान से, ये इक्वेशन में अगर एम की वैल्यू को पुट कर दूं तो यहाँ पे पुट हो जाएगा ना वैल्यू, यहाँ पे देखो ये वैल्यू पुट हो गई, और ये क्या है, molar mass of the boiling point elevation के साथ। तो ये रिलेशन है हमारा बॉइलिंग पॉइंट एलिवेशन के साथ मोलार मास का रिलेशन ये वाला है। और ऐसे ही हमने लोवरिंग ऑफ वेपर प्रेशर का भी फाइंड किया था, देखो यहाँ पे, तो देखो ये हमारा delta P is the lowering of vapour pressure, ये पूरा रिलेशन ही है वेपर प्रेशर लोवरिंग का। तो देखो यहाँ पे हमारा एम टू है मोलार मास। तो इस तरीके से हमने हर जगह मोलार मास का रिलेशन फाइंड किया है। अब हमने यहाँ पर भी फाइंड कर लिया, बॉइलिंग पॉइंट के साथ भी फाइंड कर लिया, आगे चल के फ्रीजिंग पॉइंट के साथ भी फाइंड करेंगे, डोंट वरी, बी हैप्पी, ठीक है। इस बात को आपको ध्यान देना है, नहीं तो फिर गाओगे पिज्जा है फ्री। बस गाते चलो, मुस्कुराते चलो, दुनिया में आगे बढ़ते चलो। चलिए आगे बढ़ते हैं अभी, ठीक है। अब यहाँ पे जरा ध्यान दो अच्छे से। अब हमारा काम इधर का 25 हो गया भाई, हमने पढ़ लिया बॉइलिंग पॉइंट, हमने पढ़ लिया बॉइलिंग पॉइंट का रिलेशन, हमने पढ़ लिया बॉइलिंग पॉइंट एलिवेशन का सॉल्यूट के साथ रिलेशन और यूनिट, ठीक है। हमने पढ़ लिया मोलार मास कैसे फाइंड करना है, कितना छोटा छोटा है ना, सोचो इतना अच्छे से मैंने बनाया है। और अब हमको क्या पढ़ना है, हमारा वेपर प्रेशर खत्म, बॉइलिंग पॉइंट खत्म, अब हमको पढ़ना है फ्रीजिंग पॉइंट डिप्रेशन। यही पूरे चैप्टर में और कुछ नहीं। इसीलिए तो कहता हूँ कि ये जो नोट्स मैंने बनाई है ना, ये चैप्टर में सिर्फ चार चीज़ तो है ही है, बट बहुत सारे टीचर्स क्या करते हैं, आप लोग को बड़ा बड़ा बता बता करके आपका टाइम बर्बाद कर देते हैं, बट इसमें ऐसा कुछ है ही नहीं। चार चीज़ें तो पढ़नी है। शुरू शुरू में थोड़ा इंट्रोडक्शन है जो कि सॉल्यूट क्या होता है, टाइप ऑफ सॉल्यूशन क्या होता है, दुनियादारी। उसके बाद तो फिर कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी आ जाती है जो कि चार ही है, और वेंट ऑफ फैक्टर आपको रिड्यूस है तो बताने नहीं वाला हूँ मैं, समझ है कि नहीं समझ गया? तो बस इतना सा तो पढ़ना ही है। चलिए अब आते हैं फ्रीजिंग पॉइंट डिप्रेशन में। देखो तो फ्रीजिंग पॉइंट डिप्रेशन की तरफ चलते हैं। देखो भाई, तो फ्रीजिंग पॉइंट क्या होता है, कभी भी अगर मान लो कोई लिक्विड सॉलिड बनता है किसी पॉइंट ऑफ टेम्परेचर में, फॉर एग्जांपल जीरो डिग्री सेल्सियस में हमारा पानी जो है आइस बन जाता है, तो ये हमारा zero degree Celsius freezing point होगा, समझा अच्छे से। तो जैसे वाटर का आइस बनता है, ये बात ध्यान रखना। चलिए सेम तरीके से यहाँ पे आ जाओ, डेल्टा एफ जो होता है, टी एफ होता है हमारा, ये F P of the pure solvent है, और जो हमारे यहाँ पे टी एफ है ये F P of the solution in which non volatile solute is dissolve, इसको आपको समझ के रखना है अच्छे से। यहाँ पे जो रिलेशन मिलेगा हमारे प्योर सॉल्वेंट का फ्रीजिंग पॉइंट ज्यादा होता है as compare to normal solution का। देखो अब आपको ये सबसे, देखो आपको एक चीज समझ गई होगी कि ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है यहाँ पे, क्योंकि तीनों में है ये। देखो अगर मैं फ्रीजिंग पॉइंट की बात करूं तो प्योर सॉल्वेंट का फ्रीजिंग पॉइंट ज़्यादा है, बट अगर मैं बॉइलिंग पॉइंट की बात करूं तो प्योर सॉल्वेंट का, देखो प्योर मतलब नॉट वाला जिसके ऊपर जीरो है, प्योर मतलब नॉट जिसके ऊपर जीरो है, ठीक है। तो देखो अगर मैं बॉइलिंग पॉइंट की बात करूं तो यहाँ पे प्योर सॉल्वेंट का कम है और नॉर्मल सॉल्यूशन का ज़्यादा है, ठीक है, हमारे यहाँ पे बॉइलिंग पॉइंट। बट अगर मैं फ्रीजिंग पॉइंट की बात करूं तो यहाँ पे देखो प्योर सॉल्वेंट का ज़्यादा है और हमारा जो यहाँ पे नॉर्मल सॉल्यूशन है उसका कम है, तो ठीक है, बॉइलिंग पॉइंट फ्रीजिंग पॉइंट हो गया। अब आते हैं वेपर प्रेशर में, तो वेपर प्रेशर में बात करूं तो यहाँ पे देख लो अच्छे से, वेपर प्रेशर में भी हमारे प्योर सॉल्यूशन का, यहाँ पे देखो प्योर सॉल्यूशन का ज़्यादा है as compare to normal solution, ठीक है, तो प्योर का इसमें ज़्यादा है। तो एक बात ध्यान रहे कि वेपर प्रेशर में, वेपर प्रेशर लोवरिंग में प्योर वाले का ज़्यादा है, वेपर प्रेशर वाले लोवरिंग में प्योर वाले का ज़्यादा है। बॉइलिंग पॉइंट में, बॉइलिंग पॉइंट यहाँ पे देख लो अच्छे से, बॉइलिंग पॉइंट किधर गया, बॉइलिंग पॉइंट में प्योर वाले का कम है और फ्रीजिंग पॉइंट में प्योर वाले का ज़्यादा है। समझ गया अच्छे से, इस बात को समझ के रखना। तीनों कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी का मैंने बता दिया, अभी एक और बाकी है, आगे वाले में देखते हैं ऑस्मोटिक प्रेशर में क्या होता है। बट इन तीनों को समझ गया अच्छे से कि प्योर वाले का कम है ज़्यादा है, और जिसका ज़्यादा है उससे माइनस कर देने का तो हमारा वो मिल जाता है फ्रीजिंग पॉइंट डिप्रेशन। समझ गया कि नहीं समझ गया अच्छे से? तो इस बात को आपको दिमाग में अपने बिठा लेनी है। याद हो गई कि नहीं बात याद हो गई? अगर देखो मैं बात करूं लोवरिंग ऑफ वेपर प्रेशर, तो वहां पे क्या था, पी वन नॉट ज़्यादा था पी वन से, तो डेल्टा पी क्या बनेगा, P one minus naught minus P one, ये हो गया relative lowering of vapour pressure. अगर मैं ये देखो इसकी बात हो गई, अगर मैं बात करूं बॉइलिंग पॉइंट की, तो बॉइलिंग पॉइंट में अभी अभी हमने क्या देखा, यहाँ पे देख लो अच्छे से, ये देखो ये डेल्टा टीबी हमने देखा है, देखो यहाँ पे, तो यहाँ पे टी, यहाँ पे टीबी क्या होता है, कम होता है, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा delta TB is equal to हमारा क्या हो जाएगा, टीबी यहाँ पे क्या है, कम है। ध्यान से देखो यार, यहाँ पे क्या है, टीबी हमारा कम है, समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो, टीबी जब कम है यानी टीबी, टीबी नॉट कम है, ठीक है, तो टीबी ज़्यादा है ना, तो टीबी माइनस टीबी नॉट आ जाएगा यहाँ पे, समझा। तो ये हमारा बन जाएगा यहाँ पे बॉइलिंग पॉइंट एलिवेशन। और जब बात आती है हमारे यहाँ पे लोवरिंग ऑफ, यहाँ पे हमारा डिप्रेशन फ्रीजिंग पॉइंट की, तो फ्रीजिंग पॉइंट में डेल्टा टी एफ ज़्यादा है, यानी delta T F minus T F आ जाएगा, T F naught minus T F आ जाएगा, तो डेल्टा टी एफ बन जाएगा हमारा यहाँ पे। तो ये हमारा हो गया फ्रीजिंग पॉइंट डिप्रेशन, ये हमारा हो गया फ्रीजिंग पॉइंट एलिवेशन का रिलेशन, और ये हो गया हमारा लोवरिंग ऑफ वेपर प्रेशर का रिलेशन। तो भैया तीनों याद रखो अच्छे से, क्योंकि याद है तो आबाद है। चलिए मिटा देता हूँ इसको, यहाँ पे लिख के फायदा नहीं है, आप लोग को समझ गया ना, बस छोटी सी बातें याद रखने वाली बातें, बस उसको ध्यान रखने का। चलिए अभी आगे निकलते हैं, अब आगे आते हैं रिलेशन में। यहाँ पे देखो freezing point depression and concentration of solute. देखो हमने इसी तरीके से बॉइलिंग पॉइंट का भी निकाला था ना कि boiling point elevation and concentration of solute, तो हमको कुछ ये मिला था, तो बस वैसे ही यहाँ पर भी है सेम टू सेम कि freezing point depression is directly proportional to molality of the solution. देखो वही चीज़ है, और यहाँ पे के एफ आएगा, बस यहाँ पे के एफ का नाम क्या होगा, यहाँ पे के एफ का देखो नाम क्या होगा, क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट, और यहाँ पे जो के बी था इसका नाम था एबिलियोस्कोपिक कांस्टेंट, एबिलियोस्कोपिक कांस्टेंट, और यहाँ पे इसका नाम है क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट। तो एम वन की वैल्यू अगर इतनी तो ये मिलेगा, वही आपको पता ना के एफ इज इक्वल टू, अब देख लो यार आप यहाँ पे के एफ की value delta T F upon M आ जाएगी। देखो के एफ की वैल्यू आपके यहाँ पे क्या आ गई, के एफ की value delta T F upon M आ गई। अब यूनिट निकाल लो फटाफट, टी एफ क्या है, टेम्परेचर है तो केल्विन या तो डिग्री सेल्सियस में ना बुके, और मोलालिटी क्या होती है, मोल पर केजी। अगर आपने केजी को ऊपर लेके गए तो केजी हो जाएगा, और मोल को ऊपर यहाँ पे लेके जाओगे तो पर मोल हो जाएगा, और केल्विन तो वैसे ही रहेगा, या तो डिग्री सेल्सियस यूज कर लो। तो इसकी यूनिट यहाँ पे केल्विन केजी पर मोल होती है, इसको ध्यान रखना। अब आते हैं freezing point depression as a consequences of vapour pressure lowering, इसको थोड़ा सा हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं। अब यहाँ पे समझो तो ये आप कॉन्सिक्वेंसेस के लिए ये वाली आप लोग यहाँ पे डायग्राम बना देना, जैसे कि हमारे पास यहाँ पे ये वाली डायग्राम थी बॉइलिंग पॉइंट में, ठीक है, तो वैसे ही फ्रीजिंग पॉइंट में ये वाली डायग्राम बना देना। Diagram is most important, three marks को आती है अकेले की। चलो अब जैसे कि सबका मोलार मास फाइंड किया तो फ्रीजिंग पॉइंट के लिए भी भाई मोलार मास तो बनता है ना भिड़ू, ठीक है। तो इसको देख लो यहाँ पे, तो we know that delta T F is equal to K F M यहाँ पे आ जाएगा हमारा। तो अब आप ही बताओ कि मोलालिटी की वैल्यू तो हमको पता है ना, क्या बार बार थोड़ी सॉल्व करके आपको दूंगा भाई। मोलालिटी क्या होती है, यहाँ देखो molality thousand W two upon M two W one होती है, ये मोलालिटी। मोलालिटी का फॉर्मूला होता है mole of solute upon mass of the solvent, है ना। यहाँ देखो ध्यान देना अच्छे से, मोल है और नीचे क्या है, मास है, मास है नीचे ऊपर मोल है, तो नीचे मास है, डब्ल्यू वन अपॉन थाउजेंड आएगा। इस बात को समझ के रखो अच्छे से। चलो अब यहाँ पे आ जाओ, तो molar mass of the solute from the आपका यहाँ पे फ्रीजिंग पॉइंट डिप्रेशन, आप लोग टेक्स्ट बुक भी बगल में ओपन करके रखा करो, टॉपिक पता चलेगा कि मैं लाइन टू लाइन कैसे पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे ध्यान देना अच्छे से, ठीक है। तो यहाँ पे देखो क्या हो जाएगा, molality is equal to thousand W two upon M two W one. देखो वही चीज़ यहाँ पे फाइंड हुआ ना, एक बार फाइंड किया, बार बार क्यों फाइंड करने का, यूज करो सीधा इधर पे। और ये m मिल गया, m की वैल्यू यहाँ पुट कर दो, पुट करोगे तो के एफ तो वैसे ही रहेगा और बाकी की जो चीज़ें ये वाली ये वाली यहाँ पे आ जाएंगी। M two is equal to thousand K F W two upon यहाँ पे डब्ल्यू वन मिल जाएगा हमको, हमारा काम पच्चीस हो गया, मोलार मास भी मिल गया, खत्म कहानी। तो अब तक हमने क्या क्या पढ़ लिया, अब तक हमने vapour pressure lowering, vapour pressure lowering का रिलेशन, राउल्ट्स लॉ रिलेशन, इसका ग्राफ देख लिया, मोलार मास देख लिया, फिर बॉइलिंग पॉइंट देख लिया, बॉइलिंग पॉइंट एलिवेशन का रिलेशन देख लिया, फिर इसका ग्राफ देख लिया, और उसके साथ साथ हमने क्या देख लिया, बॉइलिंग पॉइंट का एलिवेशन का मोलार मास, फिर अभी फ्रीजिंग पॉइंट देख लिया, फ्रीजिंग पॉइंट का ग्राफ देख लिया, फ्रीजिंग पॉइंट का रिलेशन विद सॉल्यूट देख लिया, और फ्रीजिंग पॉइंट का हमने मोलार मास देख लिया। अब आता है ऑस्मोटिक प्रेशर, और इसके बाद चैप्टर हमारा कम पच्चीस हो जाएगा। देखो कितना आसान चैप्टर था ना, आपको पढ़ाने वाले जानबूझ के बड़ा कर देते हैं। यहाँ पे मैंने भी तो सारी चीजें पढ़ाई हैं, कुछ भी छूटा है क्या? एक शब्द भी नहीं छोड़ा है। हाँ, थोड़ा थियोरेटिकली अब उतना सारा लूंगा तो बहुत टाइम जाएगा ना, बट स्टिल एकदम बेसिक तरीके से आपको सारी चीजें बताई गई हैं। जितना बताया हूँ उतना एग्जाम में लिखोगे फुल मार्क्स निकाल पाओगे, बाकी आप आप जानो भगवान जाने, ठीक है। तो ऑस्मोटिक प्रेशर की बात करते हैं, तो ये एसोसिएटेड होता है वेपर प्रेशर लोवरिंग के साथ। भाई पहले इसको याद रख लो कि ये एसोसिएटेड रहता है वेपर प्रेशर लोवरिंग के साथ, ठीक है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, यहाँ पे ऑस्मोटिक प्रेशर में सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन का एक रोल होता है। तो आपको बता दूं कि सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन है क्या चीज। तो सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन जो होती है, the osmotic pressure phenomenon involves the use of semi permeable membrane. अब सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन क्या है आगे बताता हूँ, थोड़ा धैर्य करो, ठीक है। पहले जान लो कि ऑस्मोटिक प्रेशर क्या है, उससे पहले ये जान लो कि ऑस्मोसिस क्या होता है, ठीक है। ऑस्मोसिस जानोगे तो ऑस्मोटिक प्रेशर जानोगे, फिर सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन जानोगे। ऑस्मोसिस क्या है देखो, ध्यान से सुनोगे तो सब समझेगा। देखो, when a solution and pure solvent, याद रहे, when a solution and pure solvent, देखो यहाँ पे सॉल्यूशन और प्योर सॉल्वेंट ऑफ और two solutions of a different concentration are separated by semi permeable membrane, the solvent molecule pass through the membrane. कहने का मतलब समझ रहा है कि नहीं समझता है तुम लोग को, है ना दिमाग तुमको। देखो यहाँ पे एक है डब्बा, डब्बे के बीच में डाला है डब्बा, ठीक है, डब्बे के बीच में डाला है एक परमिएबल मेम्ब्रेन। आप कहोगे what is the meaning of permeable membrane. हमारे बॉडी के अंदर भी, हमारे बॉडी के अंदर भी सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन होती है। देखो भाई, परमिएबल का मतलब होता है परमिशन देना, और सेमी परमिएबल बोल दिया मतलब कि आधी चीज़ों को ही, मान लो जैसे कि, जैसे कि मान लो मैं यहाँ पे बनाता हूँ कि ये मेरी एक ऐसे मेम्ब्रेन है, ठीक है, तो इधर का सामान इधर जा सकता है क्योंकि ये परमिएबल मेम्ब्रेन है, पूरा सामान जा सकता है।
लेकिन मैंने कह दिया सेमी परमिएबल तो कुछ ही अमाउंट इधर से इधर जा सकता है। तो मेम्ब्रेन का काम होता है कि एक बीच में वो छन्नी होती है ना घर में चाय निकालने वाली, चाय में फिर जो चाय पत्ती अलग करते हो चाय अलग करते हो, तो छन्नी जैसा ही है परमिएबल मेम्ब्रेन। अब जो घर में चाय की चाय छानने वाली छन्नी होती है उसमें क्या करते हो आप लोग, उसके ऊपर जब आप चाय डालते हो तो चाय की पत्ती ऊपर रहती है और चाय नीचे गिर जाती है ना, तो बस वो परमिएबल मेम्ब्रेन है समझो। तो फिलहाल वो परमिएबल नहीं सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन है, क्योंकि परमिएबल वाले फिर तो सब निकल जाता है आर पार, बट सेमी परमिएबल से आधी चीज़ें जाती हैं। तो बीच में सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन डाल दिया तुमने समझो, ठीक है, यहाँ पे बीच में, और एक तरफ सॉल्वेंट है एक तरफ सॉल्यूशन है, या तो आप चाहो दोनों तरफ सॉल्यूशन ले लो, इट्स योर चॉइस। तो हमेशा अगर मान लो सॉल्वेंट का कॉन्सेंट्रेशन बहुत ज़्यादा है और सॉल्यूशन का कॉन्सेंट्रेशन बहुत कम है, तो हमेशा सॉल्वेंट की तरफ से सॉल्यूशन ट्रेवल करके सॉल्वेंट की तरफ चला जाता है, सॉल्यूशन की तरफ चला जाता है। तो this is the osmosis. Osmosis मतलब कि कोई भी चीज़ एक तरफ से चल के दूसरे तरफ अपने आप चली जाती है, और यही होता है ऑस्मोसिस। तो वही चीज़ तो लिखा है कि when a solution and pure solvent, या फिर दो सॉल्यूशन को डिफरेंट कॉन्सेंट्रेशन में तुमने सेपरेट किया with the help of semi permeable membrane, तो जो सॉल्वेंट होता है मॉलिक्यूल्स वो पास हो जाते हैं सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन से दूसरी तरफ को, और यही है ऑस्मोसिस। कितना आसान है ना ऑस्मोसिस, ठीक है। ये, ये हमारे फिलहाल ना हमारे प्लांट के biology में भी होता है, मतलब biology में भी होता है, इस बात को आपको समझ के रखना है। चलिए अब हम आगे निकलते हैं, यहाँ पे जरा ध्यान दो अच्छे से, इसको सब मिटा देता हूँ भाई वरना फिर अच्छा नहीं लगता ना। चलो ठीक है, इसको मिटा दिया अभी। अब यहाँ देखो, अब आ जाओ, ऑस्मोसिस समझ गया, मतलब इधर से उधर जाना। तो ऑस्मोटिक प्रेशर क्या है? Osmotic pressure is defined as the pressure that must be applied to the solution side to stop fluid movement when a semi-permeable membrane separate a solution from pure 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 water। कहने का मतलब है कि जब हमारा सॉल्यूशन की तरफ कोई भी सॉल्वेंट आ रहा होता है तो हमारा सॉल्यूशन कितना प्रेशर अप्लाई करे कि ये आना स्टॉप हो जाए, तो वो जो प्रेशर है वो ऑस्मोटिक प्रेशर कहलाएगा। This is the osmotic pressure. यानी कि बस इतना आप याद भी कर सकते हो, osmotic pressure is defined as the pressure that must applied to the solution side to stop fluid movement. बोलो ना कि ऑस्मोसिस मतलब होता है फ्लूइड का मूवमेंट, तो ऑस्मोटिक प्रेशर क्या है जो फ्लूइड मूवमेंट में हम अप्लाई करेंगे। तो movement when semi permeable membrane separate solutions from pure water, ठीक है। तो ये आपको समझ के रखना, ये ऑस्मोटिक प्रेशर है। फिलहाल यहाँ पे प्योर वाटर का मतलब है, प्योर वाटर की जगह में अपना सॉल्वेंट लिख लोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, आपकी मर्जी, क्योंकि प्योर वाटर सॉल्वेंट ही होता है। चलिए, तो इसको आपको ध्यान रखना है, ये डायग्राम एग्जाम में बना देनी है। डायग्राम दोनों करेक्ट है, एक सॉल्वेंट और सॉल्यूशन के लिए है और एक सॉल्यूशन सॉल्यूशन के लिए है। भाई इधर से उधर जाना ही ऑस्मोसिस है, सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन को क्रॉस करके इधर से इधर जाना ही ऑस्मोसिस है, चाहे वो सॉल्यूशन जाए चाहे सॉल्वेंट और सॉल्यूशन जाए, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। अब हम यहाँ पे आते हैं सॉल्यूशन। अच्छा, ये डायग्राम आप बना देना एग्जाम में, ठीक है, ये आपको अच्छे से याद रखना है।
अब यहाँ पे आते हैं, यहाँ पे आते हैं जरा थोड़ा सा देखो सॉल्यूशन के बारे में जान लेते हैं, यहाँ पे आप फॉलो कर लेना, ठीक है। <laughs> ठीक है <laughs> ठीक है। देखो तो सॉल्यूशन वाला जो सॉल्यूशन है, सॉल्यूशन की बात करते हैं तो सॉल्यूशन भाई तीन टाइप के होते हैं, isotonic solution, hypotonic solution, hypertonic solution. What is isotonic solution? एक ऐसा सॉल्यूशन, इसको अच्छे से बना देता हूँ, देखो यहाँ पे, देखो यहाँ पे, एक ऐसा सॉल्यूशन, एक ऐसा सॉल्यूशन जो हमारा यहाँ पे जरा ध्यान दो अच्छे से, एक ऐसा सॉल्यूशन जो कि दो या दो से सॉल्यूशन जिसमें सेम ऑस्मोटिक प्रेशर हो, वो कहलाता है आइसोटोनिक प्रेशर। मतलब दो सॉल्यूशन जिसका ऑस्मोटिक प्रेशर सेम हो। फिर आते हैं हाइपोटोनिक, मतलब कि the more dilute solution exhibit lower osmotic pressure said to be hypotonic solution. मतलब जिसका ऑस्मोटिक प्रेशर सबसे कम होता है वो हाइपो, हाइपो मतलब वैसे भी कम, टॉनिक मतलब प्रेशर, तो जिसका ऑस्मोटिक प्रेशर कम होता है। आइसो मतलब सेम, टॉनिक मतलब प्रेशर, जिसका सेम ऑस्मोटिक प्रेशर हो। हाइपर मतलब ज़्यादा, टॉनिक मतलब प्रेशर, जिसका ज़्यादा ऑस्मोटिक प्रेशर हो। तो if the two solution have unequal osmotic pressure, unequal मतलब ज़्यादा कम। The more concentrated solution with higher osmotic pressure, with higher osmotic pressure, हाँ, is said to be hypertonic solution. तो तीन टाइप के सॉल्यूशन तीन मार्क्स एग्जाम में दिलाएगा। कितना प्यारा सा लिखा है ना, ऐसे ऐसे बढ़िया सा, इधर से इधर इधर याद कर लो, और यहाँ फॉलो वॉलो कर लिया करो यार। चलो आगे निकलते हैं। अभी यहाँ पे जरा ध्यान दो, अब हमारा ऑस्मोटिक प्रेशर का रिलेशन हमने यहाँ पे जान लिया। पहले तो हमने जाना कि ऑस्मोटिक प्रेशर क्या है, फिर ऑस्मोसिस क्या है, सेमी परमेबल मेम्ब्रेन क्या है, डायग्राम क्या है, सॉल्यूशन के कितने टाइप है जान लिया, वो तो एक्स्ट्रा पॉइंट है। ये एग्जाम में तीन मार्क्स को आता है, ये एग्जाम में तीन मार्क्स को आता है अकेले का, आ भी सकता है एग्जाम में। अब आगे बढ़ते हैं, osmotic pressure and concentration of the solution. ठीक है, बोला था ना कॉन्सेंट्रेशन, जैसे कि हमने फ्रीजिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट में सॉल्यूट के साथ कॉन्सेंट्रेशन देखा था, तो यहाँ पे हम सॉल्यूशन के साथ कॉन्सेंट्रेशन देखेंगे। तो फॉर डाइल्यूट सॉल्यूशन पाई, हम लोग ऑस्मोटिक प्रेशर को पाई से दिखाते हैं, ठीक है। तो पाई इज इक्वल टू, एक रिलेशन यार याद कर लो, N two R T upon V, V is the volume, T is the temperature, R is the constant. और अरे नहीं पता आपको, P V is equal to N R T तो लिखा ही है। अरे भाई P V is equal to N R T लिखा है, देखो दिखाता हूँ लिख के, P V is equal to N R T, P को ले लिया pi, V is equal to N R T. अगर पाई की वैल्यू निकालूँगा तो क्या आएगा, N R T upon V. समझा क्या? और यही लिखा है क्या? यस माय डियर, समझा अच्छे से मैंने क्या बोला यहाँ पे? गेटिंग माई पॉइंट और नॉट? समझ में आया मैंने अभी यहाँ पे क्या बोला? हाँ, तो इस चीज़ को अच्छे से आप लोग को यहाँ पे समझ के रखना है। समझ के रखोगे तो सब कुछ अच्छे से आएगा, नहीं समझ के रखोगे तो प्रॉब्लम में फंस जाओगे, ठीक है। तो याद रखना अच्छे से, ठीक है। ये जो मैंने यहाँ पे आपको बता दिया है, तो we know that कि हमारा जो नंबर ऑफ मोल पर वॉल्यूम होता है ये कॉन्सेंट्रेशन या फिर मोलारिटी कह सकते हो, क्योंकि देखो concentration per given amount of volume ही तो मोलारिटी कहलाती है। तो एन टू अपॉन वी हमारा एम बन जाएगा जो कि मोलारिटी है। फिलहाल मोलालिटी और मोलारिटी, मोलालिटी मोल अपॉन मास होता है। और मोलारिटी ये भी हमारा देखो यहाँ पे मोल अपॉन वॉल्यूम, मतलब कि देखो concentration of the number of moles in a given amount of volume, ये मोलारिटी है, ठीक है। और मोलारिटी इसके पहले मैंने बता दिया है कि मोल्स अपॉन मास ये होती है मोलारिटी, ठीक है। चलिए अब यहाँ भी बढ़ते हैं, तो एन टू अपॉन वी के जगह में एम लिख सकते हैं ना, एम लिख सकते हैं, इस बात को आपको ध्यान देना है। तो ये हमारे को एक रिलेशन मिल गया, याद कर लो, एग्जाम में आ सकता है। अगला टॉपिक है molar mass of the solute from osmotic pressure. देखो हमको ये रिलेशन तो पता ही है, एन टू की वैल्यू अगर मैं एन टू को क्या मानूं, मास मानूं, मोल मानूं, तो मोल क्या होता है, mass upon molar mass. Mass क्या है डब्ल्यू टू और मोलार मास एम टू, पुट करो उनटा का इकड़े, ठीक है। तो W two upon M two R T upon V आ जाएगा, समझा कि नहीं समझा। अब एन टू की जगह में ये डालोगे तो यही मिलेगा ना, ठीक है। अब देखो ये एम टू को नीचे ला लो, अलजेब्रा बेसिक अलजेब्रा यार, एम टू नीचे आता है, देखो एम टू नीचे आ गया, ठीक है, एम टू नीचे मिल गया ना, तो हमको ये एक रिलेशन मिल गया ऑस्मोटिक प्रेशर का। और यहाँ पे डब्ल्यू टू क्या है मालूम है ना, W two weight of the mole है, मतलब वेट ऑफ द सॉल्यूट है, आर कांस्टेंट है, टी टेम्परेचर है, एम टू क्या है molar mass of the solute और वी क्या है volume, given amount of volume. तो एक रिलेशन मिल गया हमको, कोई एग्जाम में अगर आ गया तो इसमें से आप अच्छे से फाइंड कर सकते हो। और इसमें से एम टू की वैल्यू जो इतनी होगी, मतलब देखो पाई को नीचे भगाओ और इस एम टू को इधर भगाओ, देखो ये रिलेशन मिलेगा। तो चाहे ये लिख दो चाहे ये लिख दो, बात एक ही है, समझा कि नहीं समझा अच्छे से। तो ये देखो हमको ये भी मिल गया, कितना आसान आसान है ना यार, कितना आसान आसान है ना, बस एन टू की जगह में ये पुट कर दिया और हमको ये वैल्यू मिल गई, और कुछ नहीं चाहिए। अब आगे निकलते हैं। अब देखो यहाँ पे हम लोग समझते हैं रिवर्स ऑस्मोसिस क्या होता है, रिवर्स ऑस्मोसिस क्या होता है, रिवर्स ऑस्मोसिस। अब देखो the direction, the direction of osmosis, अरे भाई उल्टा समझता है ना, उल्टा होता है, ठीक है। यहाँ पे जरा ध्यान दो, रिवर्स, तो the direction of osmosis can be reversed by applying a pressure ले larger than the osmotic pressure. मतलब कि क्या है कि मान लो, जैसे कि मान लो, मान लो, मान लो इधर से हमारा कोई भी सब्सटेंस जा रहा है इस साइड, तो ये हमारा क्या करता है, यहाँ पे प्रेशर अप्लाई करता है इसको कि यहाँ पे देखो अच्छे समझना अच्छे से, मान लो फ्रेश वाटर से हमारा सब्सटेंस इस साइड जा रहा है, तो इधर पे किसी ने प्रेशर अप्लाई किया होगा ना, तभी ना ये इस साइड जा रहा है। तो ये जो प्रेशर होता है इसको हम ऑस्मोटिक प्रेशर कहते हैं। बट अब अगर मान लो इधर वाला सब्सटेंस जो सॉल्ट वाटर है, सपोज दैट, सपोज दैट इसने इसके ऊपर प्रेशर अप्लाई किया कि तू इस साइड नहीं आएगा, यानी कि pressure against the osmotic pressure is nothing but reverse osmosis. तो डायरेक्शन ऑफ द ऑस्मोसिस मान लो इधर का है, कैन बी रिवर्स्ड। मान लो पानी, नदी का पानी इधर से फ्लो होते जा रहा है, नदिया का पानी ऐसे धीरे धीरे जा रहा है, ठीक है, ऐसे ऐसे नदी का पानी ऐसे ऐसे जा रहा है, समझो किनारे किनारे नदी का पानी जा रहा है। अब सामने से कोई दूसरा आके इसको प्रेशर अप्लाई करे कि नहीं तुम नहीं जाओगे, तो जब ये पानी इधर से इधर जा रहा था तो वो ऑस्मोटिक प्रेशर से जा रहा था, फॉर एग्जाम्पल के लिए कह रहा हूँ यार। और अगर सामने से किसी ने अपोज किया उसका तो, तो वो होगा रिवर्स ऑस्मोसिस कर रहा है ये, समझा अच्छे से। तो direction of osmosis, what is osmosis? एक तरफ का सॉल्यूशन या सॉल्वेंट दूसरी तरफ वाले सॉल्यूशन में सेमी परमेबल मेम्ब्रेन को क्रॉस करके जाता है, समझा। तो वही होता है ऑस्मोसिस। तो ऑस्मोसिस जो जाता है ना सेमी परमेबल मेम्ब्रेन को क्रॉस करके ऐसे जाता है, ऐसे सेमी परमेबल मेम्ब्रेन है और उसको क्रॉस करके कोई जाता है अगर, तो समझो कि उसको रोकता कौन है सामने से, जो रोक रहा है जिस प्रेशर से, वही हमारा रिवर्स ऑस्मोसिस कहलाता है। यानी the direction of osmosis can be reversed by applying a pressure larger than the osmotic pressure. क्योंकि अगर मान लो आपके सामने, यहाँ पे देखो आपको दिखाता हूँ, ये वाले में आ जाओ डायग्राम में, इधर से तुम्हारा सब्सटेंस इधर जा रहा है, तो जब तुमने इधर से भेजा है तो कुछ ना कुछ तो तुमने इस साइड प्रेशर लगाया होगा, तब ना इधर से उस साइड जा रहा है सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन को क्रॉस करके। तो जो भी प्रेशर तुमने लगाया वो ऑस्मोटिक प्रेशर था। अब रिवर्स ऑस्मोसिस क्या है कि ये ऑस्मोसिस जो इधर से इधर जा रहा है ये हो रहा है, इसको मुझे रिवर्स करना है, मतलब ये इस साइड नहीं जाना चाहिए, इसको उल्टा कर देना है, रिवर्स कर देना है। तो उसके लिए जो ऑस्मोटिक प्रेशर हम लगा रहे थे उसके अगेंस्ट मुझे काम करना पड़ेगा इधर से, मतलब उसके अगेंस्ट मुझे इधर से काम करवाना पड़ेगा। समझ में आया कि नहीं समझ में आया? उसके अगेंस्ट काम करवाना पड़ेगा ना, हाँ, तो यही होता है रिवर्स ऑस्मोसिस। समझा अच्छे से मैंने क्या बोला अभी? ओके, क्लियर हो गया। तो बस यही डायग्राम आप यहाँ पे याद कर लो, ये डायग्राम अच्छी खासी है, एग्जाम में लिख देना। और सबसे लास्ट टॉपिक है आज का हमारा कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज ऑफ इलेक्ट्रोलाइट्स। तो ऑब्जर्वेशन के हिसाब से आप यहाँ पे सब पढ़ लोगे फटाफट। पहला पॉइंट देखो, मैं अच्छे से यहाँ पे पॉइंट को मार्क कर देता हूँ। देखो this is the first point, second point, third point, बस काम 25 हो गया। तो देखो solution of electrolytes also exhibit colligative properties which do not obey the relation of non electrolytes. अगला पॉइंट है the electrolyte properties of the solution electrolytes are greater than those to the expected for the solution of non electrolytes, है ना, वही है बस और कुछ नहीं। The molar mass of the electrolytes of the aqueous solution determined by the colligative properties are found to be considerable lowering than the formula mass. तो ये तीनों लाइन याद कर लो, एग्जाम में ये 3 मार्क्स को आ सकता है। समझ गया अच्छे से? प्लीज़ एंड प्लीज़ इसको कहता हूँ याद कर लो बस। और आपको पता है कि share is equal to help होती है, तो यार प्लीज़ शेयर कर देना सभी लोगों को, जिससे कि आप सबका बहुत ज़्यादा फायदा हो जाएगा। और जो ये वीडियो बना रहा था उसका नाम है मिस्टर Prashant Tiwari. और thank you so much for watching this video my dear. और आपको बता दूं कि आप चाहो तो मुझे यहाँ पे फॉलो कर सकते हो और सब्सक्राइब कर दो हमारे YouTube channel new Indian era को। इसकी नोट्स आप लोगों को टेलीग्राम में मिल जाएगी। टेलीग्राम को ज्वाइन करने के लिए आपको सबसे पहले टेलीग्राम एप्लीकेशन को डाउनलोड करना पड़ेगा और उसके बाद आप लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहाँ क्लिक करके टेलीग्राम के ग्रुप में ज्वाइन हो जाओगे, जहाँ ऑलरेडी 90,000 से ज़्यादा लोग पहले से ही हैं। आप भी पहुँच जाओगे तो हमारी फैमिली का पार्ट बन जाओगे आप भी, और वहाँ पे आपको ये नोट्स वहाँ पे मिल जाएगी जल्दी ही। तब तक के लिए इस वीडियो को यार बिना शेयर किए मत जाना, बहुत मेहनत लगती है इस वीडियो को बनाने में। मुझे ना सबसे अच्छा वाला ये डिज़ाइन अच्छी लगी, तो कितना प्यारा लग रहा है ना, ऐसा ढन बढ़िया लग रहा है ना, कितना अच्छा लग रहा है ना ये, ऐसा लग रहा है इसको खा जाओ। <laughs> चलिए ठीक है, सो One_shot वीडियो खत्म हुआ सॉल्यूशन का, मिलेंगे अगले वाले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। कमेंट बॉक्स में अपने सजेशन देना नहीं भूलना, ठीक है, और शेयर कर देना यार प्लीज़, ठीक है। So bye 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 to all of you, take care.